Welcome to Albion Noor Academy.
Hello everyone, my name is Raibar Hayat. Class ninth की ex.1.6 इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं। तो एक्सरसाइज सॉल्व करने से पहले आपको जो है कुछ इसमें लॉज देखने होंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है law of exponents for real numbers. तो वन बाय वन हम देखते हैं इसमें क्या लॉ है। तो फर्स्ट आपका जो है, अगर कुछ इस फॉर्म में दिया हो A M is multiplied by A N, जहाँ पर आपका बेस सेम हो, यहाँ पर देखिए आप बेस सेम है लेकिन जो इसके एक्सपोनेंट्स हैं वो अलग अलग हैं, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे ए एम प्लस एन। तो इस केस में जो है ये आपकी पावर जो है वो ऐड हो जाएगी, जिसको हम एक्सपोनेंट भी कहते हैं। सेकंड जो है आपका इसमें अगर कुछ इस फॉर्म में दे रखा हो A M to the whole power N, तो इसमें क्या होगा, इन दोनों के जो एक्सपोनेंट्स हैं ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो क्या निकल कर आ जाएगा A M into N. Third one जो है आपका, अगर इस बार ये पहले वाले में जो है वो मल्टीप्लाई में था, अगर हम इसको डिवाइड में लें A M divided by A N, तो इसमें क्या होगा, इसमें अपोजिट हो जाएगा। क्या अपोजिट, मतलब कि यहाँ पे प्लस था तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा। इसमें होता क्या है, ये जब ऊपर जाता है तो ये माइनस हो जाता है, एम माइनस एन, ठीक है। फोर्थ जो है आपका, अगर पावर सेम हो, एक्सपोनेंट सेम हो, तो उसके जो नंबर्स हैं, उसके जो बेस हैं वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो ए इंटू बी एंड उसकी जो पावर होगी वो इकट्ठी लिखी जाएगी, मतलब सिर्फ एक बार पावर लिखी जाएगी एम, ठीक है। फिफ्थ वन, जैसे मैंने बताया था कि ये ऊपर जाके माइनस हो जाता है, तो अगर कुछ इस फॉर्म में दिया हुआ हो ए एन, तो क्या हो जाएगा, ये ए की पावर माइनस एन हो जाएगा। और लास्ट यहाँ पर आपका है, अगर किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो हो, चाहे वो कितना भी बड़ा नंबर हो, उसकी पावर अगर ज़ीरो है, उसकी एक्सपोनेंट ज़ीरो है, तो उसका जो उसकी वैल्यू निकल कर आती है वो वन आती है। तो I hope ये सारे लॉज आपको क्लियर हो, हो गए होंगे। अब हम एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। तो एक्सरसाइज के रिगार्डिंग जितने भी लॉज थे वो हमने देख लिए। अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में तीन पार्ट है, तो वन बाय वन हम तीनों को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट पार्ट में दे रखा है sixty four to the power one by two. तो अगर मैं सिक्सटी फोर को पावर के फॉर्म में लिखना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ, तो सॉल्यूशन मैं कर रहा हूँ इसका, तो मैं इसको लिख सकता हूँ, अगर हम देखें एट का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटी फोर होता है, तो मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, ठीक है। अब अगर मैं इसे देखूँ तो ये जो है किस फॉर्म में बन सकती है, ये आपको मैंने आइडेंटिटी जो बताई पीछे, A M to the power N इसमें है, तो ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है ए एम इंटू एन। इस तरीके से हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये पावर इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, two is multiplied by one by two, इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा इस केस में हमारा आ जाएगा एट निकल कर। सेकेंड पार्ट की तरफ हम चलते हैं। सेकेंड पार्ट देखिए आप किस तरीके से करेंगे सॉल्व। ये thirty two to the power one upon five दे रखा है, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करें, थर्टी टू का एलसीएम ले लेते हैं। थर्टी टू का मैं एलसीएम ले रहा हूँ, टू से हम करेंगे, टू वन ज़ा टू, वन बच जाएगा, इधर से जाएगा तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा four, and at the last two one ज़ा टू। तो कितने टूज आ रहे हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब टू को मैं फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करूँ तो थर्टी टू आ जाएगा। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ two to the power five, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि हमने एलसीएम अभी करके देखा, ठीक है, और whole to the power one by five तो रहेगा ही, ठीक है। अब जो है इसको इसी फॉर्म में हम लिख सकते हैं m to the power m to the power n, जो कि मल्टीप्लाई होगा एम इंटू एन। तो आपस में अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू फाइव बाहर जाएगा, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, five is multiplied by one by five, यहाँ पर भी फाइव से फाइव हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो इस केस में निकल कर आ जाएगा टू आंसर, ठीक है। थर्ड पार्ट जो कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का लास्ट पार्ट है, इसमें दे रखा है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इसका भी हमें डायरेक्ट नहीं निकाल सकते तो हम इसका एलसीएम ले लेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का, ठीक है। फाइव टाइम्स में जा सकता है ये, फाइव टू ज़ा टेन, टू रिमेनिंग बच जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा twenty five and finally five one ज़ा फाइव। तो यहाँ पर देखिए फाइव टू the power three अगर मैं लिखूँ तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, तो मैं इसको five to the power three लिख सकता हूँ और बाहर तो one by three as it is रहेगा। ये भी m to the power n में लिख सकते हैं हम, इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं पावर को, three is multiplied by one by three, तो यहाँ पर भी थ्री से थ्री हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आंसर क्या निकल कर आ जाएगा फाइव। तो कुछ इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सारे तीनों क्वेश्चन में ही एक ही आइडेंटिटी इस्तेमाल हो रही है। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें दे रखा है फर्स्ट पार्ट अगर आप देखें नाइन थ्री बाई टू, तो नाइन को मैं क्या लिख सकता हूँ, three square, three to the power two bracket three by two, ठीक है। इसको भी मैं वैसे ही खोल सकता हूँ, रिकॉल कर लीजिए आप, एम इंटू एन, ठीक है। तो मैं इसको कर सकता हूँ two is multiplied by three by two, two से टू कैंसिल, तो क्या आ जाएगा थ्री क्यूब। थ्री क्यूब का मतलब क्या है, three is multiplied by three multiplied by three, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो इस केस में हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन।
तो फर्स्ट पार्ट आपका हो गया। सेकंड पार्ट की तरफ हम बढ़ते हैं। सेकंड पार्ट में देखें आप क्या दे रखा है, thirty two two to the power five. Thirty two का हमने पीछे निकाला था फर्स्ट क्वेश्चन में, अगर आपको ध्यान हो। थर्टी टू का हमारे निकल कर आया था टू की पावर फाइव। तो मैं इसको यहाँ पे डायरेक्ट लिख रहा हूँ, कैसे निकालेंगे, एलसीएम लेके आपको पता है, और ब्रैकेट में टू बाई फाइव। ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, मल्टीप्लाई कर सकता हूँ एम इंटू एन। इसमें सेम एक ही लॉ लग रहा है अभी तक, तो आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एम फाइव से फाइव कैंसिल, टू का स्क्वायर एंड फाइनल आंसर फोर आ जाएगा। थर्ड पार्ट की तरफ हम बढ़ते हैं। थर्ड पार्ट में दे रखा है sixteen to the power three by four. तो सिक्सटीन को मुझे पावर फोर के फॉर्म में लिखना है। ठीक है, टू के फॉर्म में, स्क्वायर के फॉर्म में तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, आपको पता है फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, लेकिन मैं फोर के पावर में लिखना चाह रहा हूँ, तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, इसका एलसीएम ले लूँगा। क्यों लिखना चाह रहा हूँ फोर के पावर में, ताकि हमारा फोर जो है कट जाए। तो टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा वन एंड फाइनली टू वन ज़ा टू। तो देखिए टू अगर मैं लिखूँ two to the power four, तो ये मैं लिख सकता हूँ, इसमें कोई गलती नहीं होगी, क्योंकि अगर मैं टू को फोर बार मल्टीप्लाई करूँगा आपस में ही तो मेरा सिक्सटीन निकल कर आएगा। और whole to the power three by four तो है ही। इसको भी एम इंटू एन कर दीजिए, ये फोर को इस पावर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो four is multiplied by three by four, तो इस फोर से ये फोर कैंसिल हो जाएगा, तो आ जाएगा टू की पावर थ्री। और टू की पावर थ्री का मतलब क्या है, two is multiplied by two is multiplied by two, two two ज़ा फोर एंड फोर टू ज़ा एट, तो एट आंसर आ जाएगा। लास्ट पार्ट, फोर्थ पार्ट जो सेकंड क्वेश्चन का है हमारे पास, वन ट्वेंटी फाइव की power minus one upon three. तो वन ट्वेंटी फाइव को मैं लिख सकता हूँ, जैसा आपने पीछे देखा था सेम क्वेश्चन है, तो बस इसमें माइनस वन अपॉन थ्री आ गया है पावर, तो मैं इसको लिख सकता हूँ फाइव टू the power three. कैसे निकाला था एलसीएम लेके, माइनस वन अपॉन थ्री, इसमें भी इसकी पावर के आपस में मल्टीप्लिकेशन कर देंगे हम, तो three to the power minus one upon three, तो इस थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा आंसर, फाइव की पावर माइनस वन। इसको आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, और अगर लिखना चाहें तो एक प्रॉपर्टी आपने देखी होगी कि जब भी माइनस में पावर होता है तो अगर मैं इसको रेसिप्रोकल कर दूं, मतलब वन अपॉन फाइव भी इसे मैं लिख सकता हूँ, क्योंकि नीचे आके पावर इसकी प्लस हो जाएगी, तो वन लिखे ना लिखे कोई मैटर नहीं करता। तो आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं और इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे सामने, जो कि लास्ट क्वेश्चन है ex.1.6 का, सिंप्लीफाई। तो इसमें फोर पार्ट दे रखे हैं, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है, तो वन बाई वन हम सबको सिंप्लीफाई करते हैं। तो इसमें अगर आप देखें आइडेंटिटी बन रही है, कौन सी आइडेंटिटी बन रही है, आपने पढ़ा था A M dot A N. तो इसमें हम पावर इसकी ऐड कर सकते हैं, मतलब क्या हो जाता था, ए एम प्लस एन हो जाता था। तो इसमें भी हम सेम पैटर्न फॉलो करेंगे, टू और टू मिलकर एक बन जाएगा और इसकी जो पावर है two by three plus one by five, ये जो है आपकी ऐड हो जाएगी। ठीक है, इसका आप एलसीएम ले सकते हैं। तो जब हम इसका एलसीएम लेंगे नीचे तो फिफ्टीन आएगा और ऊपर जो हम बोर्ड मास लगाते हैं उस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो टू फाइव इधर टेन हो जाएगा प्लस वन, तो आंसर निकल कर आ जाएगा two to the power eleven by fifteen. Second part जो है आपका ये दे रखा है वन थ्री की पावर थ्री और होल टू द पावर सेवन है। इसको मैं सिंपल करके लिख देता हूँ, ये है इस फॉर्म में सेवन। तो अगर मैं थ्री टू द पावर थ्री को ऊपर ले जाऊँ तो पावर इसकी यहाँ पे पॉजिटिव है, ऊपर आकर इसकी पावर माइनस हो जाएगी, माइनस थ्री, और इसको मैं आपस में मल्टीप्लाई कर सकता हूँ। तो जब माइनस थ्री को सेवन से मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो माइनस ट्वेंटी वन आ जाएगा। ये वही फॉर्मूला लगा है एम इंटू एन, जो पावर हमारे इससे पहले दो क्वेश्चन करे थे, same as it is. Third वाले में देखें आप, थर्ड वाले में कौन सी आइडेंटिटी बन रही है, ये बन सकती है A M divided by A N. तो क्या हो जाता था, ए एम माइनस एन। तो इसमें भी हम यही फॉलो करेंगे, क्या कर देंगे इसमें हम eleven one by two minus, ये पावर ऊपर रखे सब्ट्रैक्ट हो जाएगी माइनस वन बाई फोर। तो इसमें आंसर निकल कर आ जाएगा हमारा। इसका हम एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा फोर और इधर आ जाएगा टू माइनस वन, टू में से वन गया तो वन, तो इसमें आ जाएगा answer eleven one by four. Fourth और जो कि लास्ट पार्ट है आपका थर्ड क्वेश्चन का, इसमें देखिए अगर हम देखें ध्यान से ये आइडेंटिटी बन रही है ए एम बी एम, जिसमें कि बेस अलग अलग है लेकिन इसकी पावर जो है वो सेम है। तो इसमें क्या करते थे हम, ए और बी के आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी और पावर जो होगा वो सेम आ जाएगा एम। तो इसमें भी हम वैसे ही करेंगे, सेवन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एट हो जाएगा फिफ्टी सिक्स और हाफ पावर जो इसकी है वो कॉमन आ जाएगी। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। दैट्स ऑल। ये पूरा एक्सरसाइज और पूरी चैप्टर जो है ये आपकी कंप्लीट हो गई। अगर आपने कोई वीडियो मिस करी है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं।